राम राम, जय छत्तीसगढ़, जय माँ भारती। आप सभी का मेरे YouTube channel Sach Se Sakshatkar में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज हम आ, विश्लेषण और आकलन के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि नीतीश कुमार जी कैसे फिर से भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़कर सरकार बनाते हैं, इसके पर्दे के पीछे की कहानी क्या हो सकती है, इसके पीछे का मोटो क्या हो सकता है। सरकार जब लगभग डेढ़ साल अट्ठारह महीना पहले जब भाजपा के साथ थी तब भी वो अचानक छोड़े, जबकि भाजपा के साथ चुनाव लड़े। आप सबको मालूम है 45 सीट नीतीश कुमार जी की एमएलए जीत के आए थे, 79 आरजेडी के थे और 78 आपका बीजेपी के। बिहार विधानसभा में 19 कांग्रेस पार्टी के, 12 सभी कम्युनिस्ट पार्टी जिसमें माले, सीपीआई, सीपीएम और अवामी मोर्चा मतलब मांझी जी के 4 और ओवैसी जी के एक एमएलए वहां पे जीत के और एक निर्दलीय। ऐसी क्या परिस्थिति बनी जिससे अचानक हाँ नीतीश कुमार जी कहाँ पूरे देश में मोदी जी के खिलाफ हाँ, एक अभियान चला रहे थे, मजबूत संगठन तैयार कर रहे थे, इंडी गठबंधन बनाए और मोदी जी के खिलाफ यह बोलते पाए गए कि हम मोदी जी के रथ को रोकेंगे या मोदी जी को प्राइम मिनिस्टर बनने नहीं देंगे। और उन्हीं के स्टेप से और उन्हीं के प्रयास से जितने भी बीजेपी के खिलाफ राजनीतिक दल हैं वो एक मंच में आए। मुंबई में बैठक हुआ, पटना में बैठक हुआ, सभी जगह बैठक चलता रहा, आप सबको मालूम है। और नीतीश कुमार इसकी अगुवाई करते रहे। शुरुआत उन्हीं की थी। फिर ऐसा क्या हुआ, क्या परिस्थिति ऐसे डेवलप हुई कि नीतीश कुमार जी को फिर से अपना पाला बदलना पड़ा? देखिए आप, इसको कई लोग बोलते हैं कि नीतीश कुमार जी पलटू हैं, नीतीश कुमार जी आ, के मन में सत्ता का लोभ है या कुर्सी का लोभ है। देखिए आप, ये पूर्ण सत्य नहीं है भाई। वो अगर मुख्यमंत्री नहीं होते और बार बार मुख्यमंत्री बनने के लिए वो पाला बदलते, तब तो आप बोल सकते थे कि वो मुख्यमंत्री के बिना नहीं रह पाते और मुख्यमंत्री बनने के लिए पाला बदलते हैं। ये नौवीं बार वो मुख्यमंत्री पद का शपथ लिए। देखिए आप, तो मुख्यमंत्री तो थे वो, फिर से मुख्यमंत्री बने, तो इसमें मुख्यमंत्री का लालच या मुख्यमंत्री के कुर्सी के लिए भागना, ये बोलना उचित मेरे को नहीं लगता। जितना मैं समझ रहा हूं या जितना और लोग जो टिप्पणी करते हैं उसके आधार पर ये कथन मैं कह रहा हूं कि वो तो ऑलरेडी मुख्यमंत्री थे, कोई आरजेडी ने तो उनसे समर्थन वापस नहीं लिया कि अब हम समर्थन वापस लेते हैं या मुख्यमंत्री अब नीतीश कुमार जी को नहीं चाहते, जेडीयू में तोड़फोड़ करते। और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को यह लगता कि मेरे मुख्यमंत्री का पद जा रहा है तो चलो मैं भाजपा से हाथ मिला लूं, तब मेरे को लगता कि निश्चित रूप से वो कुर्सी के लालची हैं। वैसे भी आप मान के चलिए, आप मैं पहले भी जननायक कर्पूरी ठाकुर जी को मैं नमन कर चुका हूं। नीतीश कुमार जी की राजनीति पूर्णतः ईमानदारी की राजनीति है। बड़ा सा बड़ा विरोधी या दुश्मन भी उनके ऊपर बेईमानी, भ्रष्टाचारी और गलत आचरण का आरोप नहीं लगा सकता। अपने बेटे को वो भी राजनीति में नहीं लाए, देखो आप जैसे कर्पूरी ठाकुर जी नहीं लाए, और बहुत ही सुचिता की राजनीति करते हैं। लेकिन ठीक है, चुनाव जीते बीजेपी के साथ, बीजेपी को छोड़ के चल दिए आरजेडी के साथ। इसके पहले भी 2000 आपका 13 में 15 में जीते आरजेडी के साथ, फिर चल दिए थे बीजेपी के साथ। बहुत सारी बातें हैं। क्या स्थिति है देखिए आप, सबसे पहले तो लोकसभा का चुनाव है। देखिए आप, विधानसभा तो लगभग तीन साल के बाद है बिहार में, तब तक तो बहुत आगे की कहानी इबादत लिखी जाएगी। लोकसभा अभी दो महीने बाद है। आज की स्थिति क्या है? पिछला लोकसभा 2019 आरजेडी सॉरी जेडीयू नीतीश कुमार जी और बीजेपी मिलकर लड़े थे और सत्रह सीट भारतीय जनता पार्टी, मतलब कुल मिलाकर उन्नीस, चालीस में से उन्नीस सांसद इनके जीत के आए थे, सत्रह बीजेपी, सोलह जेडीयू और रामविलास पार्टी जी की पार्टी जो दो भागों में बट गई स्वर्गीय, उसके छह सांसद, ऐसा करके कुल मिलाकर उनचालीस सीट जीते थे, एक सीट कांग्रेस जीती थी। इसके पहले 2014 में जब लोकसभा का चुनाव हुआ तब जेडीयू नीतीश कुमार की पार्टी, याद करिए आप, भारतीय जनता पार्टी को छोड़ दी थी। मोदी जी को जब भारतीय जनता पार्टी ने प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट घोषित किया तो उनके पर वो दुनिया भर का दंगे का, गोधरा कांड का और भी बातों का आरोप लगाते हुए वो बीजेपी से अलग हो गए। लगभग 16-17 साल बाद वो भारतीय जनता पार्टी से अलग हो गए। उस समय भी मैं लिखा था कि ये आत्मघाती कदम है नीतीश कुमार जी का। और कितना सीट जीते हो? मात्र दो। बाईस सीट जीती बीजेपी। देखिए आप, बाईस सीट जीतने वाली बीजेपी फिर सत्रह सीटों पे लड़ती, सत्रह जीतती है और दो सीट में जीते थे नीतीश कुमार, उनको लगभग सत्रह अठारह सीट भारतीय जनता पार्टी देती है और वो सोलह जीतते हैं। अब देखिए आप समीकरण को समझने का प्रयास करिए, बिना बीजेपी के वो लोकसभा चुनाव 2014 में नहीं जीते, याद रखना आप। और नीतीश कुमार जी को मालूम है कि बिहार राज्य की राजधानी में ये उनका आखिरी पारी चल रहा है। पिछले बार भी बोले थे कि मेरा आखिरी चुनाव है, लेकिन परिस्थितियां बनती हैं, नेताओं के कदम भी बदलते हैं, स्टेप भी चेंज होते हैं और कथन भी चेंज होता है। अब जैसे बोले थे कि मैं कभी आरजेडी के पास नहीं जाऊंगा, वो जंगल राज की पार्टी है, माफिया पार्टी है, फिर आरजेडी के पास गए। जब आरजेडी के पास गए अभी अट्ठारह महीना पहले लगभग, तो बोले कि मैं मरते मर जाऊंगा लेकिन बीजेपी से हाथ नहीं मिलाऊंगा। परिस्थितियां बदली, क्या बदली बताता हूं आपको मैं, क्या स्थिति बदली मैं आपको भी बताता हूं कि पर्दे के पीछे क्या कहानी हो सकती है या होगी। आप फिर बताइएगा कि मैं आकलन और विश्लेषण मेरा सही है कि नहीं। पहला ये कि लोकसभा चुनाव का समीकरण, केमिस्ट्री उनकी बीजेपी के साथ बनती है। 2014 में मात्र दो सीट पाए थे, एक प्रमुख कारण तो ये है। दूसरा आप देखिए, आप बिहार में मुख्य रूप से दो धाराएं चलती हैं, एक आपका बीजेपी वाली, दूसरा आरजेडी वाली। आरजेडी अपने MY समीकरण पर चलती है, यादव और मुसलमान। नीतीश कुमार के साथ कौन है? नीतीश कुमार के साथ कुर्मी समाज जिसको खुद आते हैं, कोयरी, कुर्मी, कोरी और जो छोटे अति पिछड़ा जो इसको बोलते हैं, लौकुस जो जिसको बोलते हैं, जिसमें नाई, धोबी, लोहार, ये जो आते हैं, बहुत सारे समाज आते हैं, इनके नेता हैं नीतीश कुमार जी। और भारतीय जनता पार्टी के साथ अति पिछड़ा, अति दलित और भूमिहार, राजपूत और ब्राह्मण समाज ये बीजेपी के साथ है। बीजेपी लोकसभा में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करी आपका 2014 में भी और 2019 में भी, मतलब नीतीश कुमार साथ थे तो भी और नीतीश कुमार नहीं थे तो भी। अब क्या स्थिति बनती है देखिए आप, जब वो बीजेपी को छोड़े, जबकि चुनाव वो बीजेपी के साथ लड़े थे, देखिए आप, जो 45 सीट आई नीतीश कुमार की, उसमें भारतीय जनता पार्टी का भी योगदान था और जो 78 सीट बीजेपी की आई उसमें नीतीश कुमार का भी योगदान था। ठीक है, अब क्या परिस्थितियां बदली, मेरे को लगता है दो बातें आपको मैं बता रहा हूं जो केंद्र और राज्य से मिलती हैं। पहला मैं केंद्र के विषय पे बताता हूं। नीतीश कुमार जी को लगा कि मैं मोदी जी के खिलाफ एक बड़ा नेता बन सकता हूं, विपक्ष का बड़ा नेता बन जाऊंगा, संयोजक बन जाऊंगा। और जब मैं पूरे प्रयास करके सबको एक साथ इकट्ठा कर रहा हूं, इधर महाराष्ट्र में शरद पवार जी को, आपका डीएमके को, ममता बनर्जी को, आपका केजरीवाल जी को, कांग्रेस को, आरजेडी को, और भी बहुत सारी पार्टियां हैं। तो मैं ये समझता हूं नीतीश कुमार के मन की बात ये थी या उनके दिल में बात ये थी कि मेरे कद काठी का अपोजिशन में चरित्रवान और लोकप्रियता के आधार पर मेरे से बड़ा नेता विपक्ष में कोई नहीं है जो मोदी जी से मुकाबला कर सके। यही बात नीतीश कुमार जी के मन में था और कोई गलत नहीं था, मैं इसको बिल्कुल सही मानता हूं क्योंकि नीतीश कुमार की छवि शानदार है। लेकिन कांग्रेस के खेल ने या लालू यादव और कांग्रेस के खेल ने नीतीश कुमार को संयोजक बनने नहीं दिया और उसके बाद उनको भविष्य का प्रधानमंत्री घोषित नहीं किया। देखिए आप, मेरे को लगता है मामला यहीं पे ट्विस्ट हुआ, मामला यहीं से बिगड़ना शुरू हुआ। उसके बाद जो जो सलाह बैठक में नीतीश कुमार जी देते थे उसको भी अनसुना किया गया। चार महीने का समय, तीन से चार महीने का समय कांग्रेस पार्टी ने बैठक किया नहीं और न बैठक होने दिया। लालू यादव और कांग्रेस की केमिस्ट्री आप जानते हैं, आप सब अच्छे से जानते हैं कैसे राहुल गांधी जी मुर्गा मटन बना रहे थे आपके लालू यादव के साथ, प्रियंका गांधी भी साथ में थी कि कैसे मुर्गा बनता है, कैसे मछली बनता है। मैं पूर्ण रूप से शाकाहारी हूं, मैं मांसाहारी का भयंकर विरोध करता हूं, मांसाहारियों का भी कि आप मांस मत खाइए, वेज बने रहिए और बाकी जिसकी जैसी मर्जी भी है, ये देश है। लेकिन आप देखे होंगे कैसे लोग, बाप रे बाप, वो केमिस्ट्री कितनी शानदार है। नीतीश कुमार जी समझ गए कि कांग्रेस मेरे हाथ में नहीं आने वाली और कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी है, वो कांग्रेस को ही रिझाने का काम कर रहे थे। कांग्रेस विपक्षी दल की सबसे बड़ी पार्टी है। जब उनको ये लग गया ना तो मेरे संयोजक बनाएंगे, ना तो ये मेरे को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित करेंगे, फिर क्या बचा नीतीश कुमार जी के लिए? कुछ नहीं बचा। मतलब जिस उद्देश्य के लिए वो भाजपा का साथ छोड़ के आरजेडी के साथ आए थे, कांग्रेस को भी बिहार में साथ लिए थे, वो तो उनकी मंशा पूरी हुई नहीं। ना वो संयोजक बन पाए, ना वो प्राइम मिनिस्टर। सबसे महत्वपूर्ण था प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट का घोषित होना। आप नौ महीने में ठीक से मीटिंग नहीं कर पाए तो बचे हुए एक महीने में नीतीश कुमार को कोई संभावना नहीं दिखी। चतुर खिलाड़ी हैं, कहीं कोई दो राय नहीं है, मान के चलिए। उसके बाद अब बिहार में क्या चल रहा था? बिहार में ये चल रहा था कि धीरे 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 जो अति पिछड़ा है, जो बहुत गरीब हैं, जिनके ऊपर एम वाई समीकरण राज करता है, वो भी कहीं ना कहीं बगावत के मूड में आ रहा था। अगर नीतीश कुमार जी बीजेपी के साथ नहीं आते तो मान के चलिए, मैं आपको बोल रहा हूं 2014 में मैं बोला था कि नीतीश कुमार जी बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर नीतीश कुमार जी बीजेपी के साथ नहीं आते और प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट घोषित नहीं होते, इतने कमजोर हो जाते कि जो उनका अति पिछड़े का वोट बैंक है, कोयरी, कुर्मी, लवकुश जिसको हम बोलते हैं, जिसमें नाई, लोभी, दोहार, सोनार जितने भी लोग आते हैं, ये सब भारतीय जनता पार्टी की ओर 2024 में चल देते और नीतीश कुमार ठगे हो जाते और उसके बाद 2024 के बाद उनका सरकार में चलना, बाकी एमएलए को आरजेडी तोड़ देती, वो आरजेडी में शामिल हो जाते, जिसमें विजेंद्र यादव जी का नाम बहुत आ रहा था, ललन सिंह को हटाया गया, वो भी मुखर थे मोदी जी के खिलाफ, वो भी नहीं चाहते कि बीजेपी के साथ आए। इस तरह से मेरे को लगता है कि नीतीश कुमार जी बहुत ज्यादा जकड़ में फंस चुके थे और ये हालत होती। अब बीजेपी को क्या फायदा दिखा, आप पूछ सकते हैं या जान सकते हैं, कमेंट्स में लिख सकते हैं कि जब भारतीय जनता पार्टी मेरे हिसाब से कम से कम 40 में 30-32 सीट जीत ही रही थी, फिर नीतीश कुमार जी से क्यों हाथ मिलाए वो? इसका सबसे बड़ा कारण आपको मैं बता रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं चाहती कि आरजेडी और कांग्रेस बिहार में सत्ता में रहे। देखिए आप, अगर ये 2024 में लोग सब सत्ता में रहते, चाहे आपका कांग्रेस पार्टी चाहे कम्युनिस्ट पार्टी जिसमें माले भी शामिल है और आपका आरजेडी, तो कुल मिलाकर ताकत इनका बढ़ता, संसाधन, ताकत, सत्ता, सरकार, और कांग्रेस पार्टी और मजबूत होती या मजबूती से चुनाव लड़ती। अभी आरजेडी से ज्यादा नुकसान कांग्रेस को हुआ, ध्यान रखना आप। आप पर्दे के पीछे के खेल को समझने का प्रयास करिए। आपके राहुल गांधी जी आज बिहार में घुसे हैं, सोचिए अगर वो सत्ता में होते आज कांग्रेस पार्टी तो कैसा होता, कोई न्यूज नहीं। एक तो ये मॉरल विक्ट्री हो गई मोदी जी और बीजेपी की कि उनकी या, यात्रा को कोई सपोर्ट नहीं मिलेगा। आप बिहार में सत्ता नहीं है, याद रखिए आप। कांग्रेस को कमजोर कर दिए भारतीय जनता पार्टी ने, और जो सात आठ सीट का, जैसे मैं बोल रहा हूं तीस बत्तीस सीट बीजेपी जीतती, तो जो बीजेपी को लगता था कि हम चालीस का चालीस जीतेंगे, कांग्रेस भी एक नहीं जीतना चाहिए, आरजेडी भी एक नहीं जीतना चाहिए, क्योंकि आप मान के चलिए कि जब आप साढ़े तीन सौ, पौने चार सौ, चार सौ सीट जैसे बीजेपी बोलती कि हम इतना जीत के आएंगे, अगर इतना सीट आप जीत के आते हो तो आपको कानून बदलने में लोकसभा राज्यसभा में सहूलियत मिलती है और आपको और कॉन्फिडेंस और ताकत मिलता है नए नए कानून बनाने। वैसे भी आपको पता है कि जो उत्तर बिहार का एरिया है वो कितना ज़्यादा सेंसिटिव है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव एरिया है, जहाँ पे कई सीटों पे आ, आपके बांग्लादेशी लोग, पाकिस्तानी लोग कितना इलीगल वहाँ पे घुसपैठ किए हैं कलकत्ता, वेस्ट बंगाल के साथ साथ, इन सब बातों को देखते हुए मेरे को लगता है कि बीजेपी को भी ये फ़ायदा लगा कि हम 40 का 40 सीट जीतेंगे। क्यों हम एक भी सीट नुकसान करें, सात आठ सीट भी क्यों नुकसान करें। दूसरा, आपका आरजेडी भी सत्ता से बाहर हो गई, कांग्रेस बहुत कमजोर हो गई, कम्युनिस्ट पार्टी भी कमजोर हो गई और नीतीश कुमार पूर्ण रूप से जब वो प्रधानमंत्री पद उनको घोषित नहीं किया गया, वहीं से समीकरण बिगड़ने लगा और उनके मन में बात आ गई कि अब मेरे को वापस बीजेपी के साथ जाना ही पड़ेगा ताकि मेरे सांसद जीत के आए और मैं अच्छे तरीके से सरकार चला सकूं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने उनको कभी धोखा नहीं दिया। जब भी वो अपना रास्ता बदले नीतीश कुमार जी, तो नीतीश कुमार जी ही बदले, भारतीय जनता पार्टी ने अपना समर्थन कभी वापस नहीं लिया। ये आकलन, ये विश्लेषण आपको कैसा लगा आप जरूर बताइए। मुख्य रूप से जो मैं बातें आपको बताया, यही बातें, इस बात को आप कमेंट्स करके बताइए। और कृपया मेरे इस चैनल को बिहार में जितने आपके करीबी हैं वहां भेजिए। आप आप उत्तर प्रदेश में आपके जितने करीबी हैं उनको भेजिए, देश भर में आप जिस जिस व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़े सबको भेजिए और सबको मेरे चैनल को, क्योंकि मैं लोकसभा के बारे में भी बताऊंगा, बताते जाऊंगा कि कौन जीत रहा है, कौन हारा, किस स्टेट में कौन कितनी सीट लाकर किसकी कितनी सरकार आ रही है, जरूर बताऊंगा। तो मेरे Sach Se Sakshatkar चैनल को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। जय छत्तीसगढ़, जय भारत माँ, जय हिंद।